Alright friends, तो टुडे we are starting इसका second part of basic concept, क्योंकि लास्ट टाइम तक अपन ने किया था only related to direct expenses. Okay, now अगर अपन आज स्टार्ट करते हैं अपन इनडायरेक्ट एक्सपेंस। अगर आपको कोई भी पूछता है what is the meaning of overheads, बराबर, what is the meaning of overheads, आपको बताना है total of indirect material plus indirect labour plus indirect expense. ये तीनों के टोटल को हम क्या बोलेंगे? Overheads. Overheads means your total of indirect material, indirect labour, indirect expense. और इसको हम तीन में डिवाइड करेंगे। एक को हम बोलेंगे वेरिएबल ओवरहेड, दूसरे को हम बोलेंगे आपका फिक्स्ड ओवरहेड, और थर्ड को हम बोलेंगे सेमी वेरिएबल ओवरहेड। ओके, सब कुछ आपको नोट्स में दे रखा है। सबसे बड़ा फायदा ये है कि नोट्स आपके पास हैं और नोट्स में आपको सब कुछ दे रखा है। Overhead means your overhead, overhead means your total of indirect material, indirect labour and indirect expense. Variable overhead, fixed overhead and semi variable overhead. Now सबसे पहला अपना डेफिनेशन आता है, what is the meaning of variable overheads. आप जरा नोट्स देख लीजिए। ओके, बेसिक कंसेप्ट्स के अपने नोट्स चल रहे हैं, पेज नंबर 0.3। मैंने आपको बताया था ना, 0 0 से आपको हीरो बनाना है तो 0.3 आपको देखना है। ये आपका चैप्टर 0 चल रहा है और 0 से आपको क्या बनाना है, मैं तो हीरो बन गया, राइट, हीरो बनाना है। तो 0 चैप्टर भी मैंने आपको लेके रखा क्योंकि इंस्टीट्यूट ने नहीं लिया था 0 चैप्टर, तो 0 मैंने आपको लिया है। और 0 में ये अपना सेकंड पार्ट चल रहा है, basic concept of costing. Alright friends, अब आप आ जाइए, क्या बोल रहा है, वेरिएबल ओवरहेड्स। पहला है आपका variable overheads. Okay, now what do you mean by variable overhead? Any expense which increases or decreases according to volume or production is known as variable overhead. कोई भी एक्सपेंस है अगर वो इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा according to volume, according to volume, volume की जगह और अपन इसको क्या बोल सकते हैं, अकॉर्डिंग टू प्रोडक्शन। तो आपका क्या होगा, in the same proportion. Suppose अगर आपका यूनिट्स है 100 तो आपका कॉस्ट क्या आना चाहिए, ₹100। अगर आपका यूनिट है 101, कॉस्ट 101। अगर आपका 59 है 59, अगर आपका 10 है it means 10। It means increases और decreases in the same proportion, means exactly आपका पर यूनिट कॉस्ट, एग्जैक्टली आपका जो पर यूनिट कॉस्ट है वो क्या आना चाहिए, ₹1, क्या आना चाहिए ₹1, क्या आना चाहिए 1, क्या आना चाहिए 1।
उसके बाद आपका आता है फिर फिक्स ओवरहेड्स। Then second आपका आएगा fixed overheads. It means क्या लिख रहा है डेफिनेशन आपको 0.03 पे आपको डेफिनेशन क्या दे रखा है, डेफिनेशन है any expense which is constant up to 100% capacity is known as fixed overhead. कोई भी एक्सपेंस है, अगर कोई भी एक्सपेंस है अप टू 100% कैपेसिटी तक, इसका मतलब अप टू 100% कैपेसिटी, ये ध्यान रखना, बहुत सारे क्वेश्चंस मैं आपको पूछूंगा अप टू 100% कैपेसिटी। सपोज मेरा 50 स्टूडेंट का क्लासरूम है, ये मेरे 50 स्टूडेंट्स के लिए मेरे पास क्लासरूम है और that classroom का रेंट है से suppose 1 lakh per year, per year का रेंट है 1 लाख। अब सपोज अगर मेरे पास 40 स्टूडेंट आते हैं, मेरे पास 30 स्टूडेंट आते हैं, मेरे पास 20 स्टूडेंट आते हैं, मेरे पास 10 स्टूडेंट्स आते हैं, मुझे क्या पे करना पड़ेगा? मुझे पे करना पड़ेगा full rent of rupees 1 lakh. मुझे क्या पे करना पड़ेगा? मुझे पे करना पड़ेगा full rent, and full rent मेरा कितना आएगा? से rupees 1 lakh. Are you following note? Suppose friends अगर इसकी जगह 50 की जगह मेरे पास 60 स्टूडेंट्स आते हैं, 50 की जगह अगर मेरे पास 60 स्टूडेंट्स आते हैं, इसका मतलब मेरा कैपेसिटी चेंज हुआ तो मेरा ओवरहेड भी क्या हो जाएगा? चेंज हो जाएगा। मेरा ओवरहेड भी क्या हो जाएगा? चेंज। तो अप टू 100% कैपेसिटी तक आपका क्या रहेगा? फिक्स्ड। ओके, then third आपका आता है is a semi variable and overhead. It means some part of variable and some part of fixed. ना तो वो फुल्ली वेरिएबल रहेगा ना वो फुल्ली फिक्स रहेगा। Semi variable, it is a total of variable plus fixed. It is a total of variable plus fixed. Suppose अगर आपने देखा हो कि आपको मोबाइल का बिल है, suppose this is your mobile bill, ये आपका क्या है? मोबाइल का बिल, बराबर मोबाइल का बिल है और आपका कनेक्शन है this is post paid. आपका क्या कनेक्शन है? Post paid. It means आपने देखा होगा कि 499 आपको पर मंथ रेंट पे करना है। This is a 499 per month rent, whether you are receiving any call or not, whether you are making any call or not, you have to pay 499 per month. लेकिन सपोज अगेन आपको दे रखा है कॉल्स, कॉल्स का चार्जेज है 100 rupees पर 1 rupee call, it means 100, आपका 599 का बिल आया। Now what is this 599? This 599 is not variable, this 599 is not fixed, this is what is a variable plus fixed. तो सेमी वेरिएबल का मतलब होता है it is a total of variable plus fixed, it is a total of variable plus fixed. Semi variable means what? It is a total of variable plus fixed. Say yes or no friends. Okay, अब आप आ जाइए फ्रेंड्स, मैं आपको कराता हूँ वन बाय वन।
तो इसमें क्या रहता है friends, again I will continue with the same example. आपको लास्ट टाइम बताया था कि suppose your factory is in Jamnagar Gujarat, this is your factory and your factory is in Jamnagar Gujarat. Your sales office, आपका जो सेल्स ऑफिस है वो कहाँ पर है, is in Mumbai. आपका जो सेल्स ऑफिस है वो कहाँ पर है, आपका सेल्स ऑफिस है is in Mumbai, और आपका फैक्ट्री कहाँ पर है, जामनगर गुजरात। आपके पास मुंबई में एक कस्टमर आता है और आपसे पूछता है कि sir I wanted to purchase 1000 units of product S1, I wanted to purchase 1000 units of product S1। आप उसको कैसे बताएंगे कि what is the price of the product? मैंने आपको पहले लेक्चर में बताया था कि अगर आपने प्राइस ज़्यादा बोला तो कस्टमर नहीं खरीदेगा, अगर आपने प्राइस कम बोला आपको क्या हो जाएगा, लॉस। तो exactly with the application of indirect cost also, exactly आप उसको कैसे बताएंगे कि what is the price of the product, ये आपको आज प्रॉपरली सीखना है। एकदम आराम से जाइए, कंसेप्ट को समझिए। मैंने आपको बार बार क्या बोला है, कॉन्सेप्ट वन, आपका step number 1, what is topic itself. Second, what is the importance of this topic in day to day life. What is topic itself and second, what is the importance of this topic in day to day life. आ जाइए फ्रेंड्स, सपोज 1/4 and 2022 आपके पास एक कस्टमर आता है और आपका पीरियड है 31 मार्च 2023, नया साल। आपके पास एक कस्टमर आता है और वो आपको पूछता है कि sir I wanted to purchase 1000 units of product S1। वो आपको क्या बोलता है कि sir I wanted to purchase 1000 units of product S1। Now S1 is a totally new product for you. 1000 units of product, 1000 units of product S1, बराबर न्यू प्रोडक्ट है, आपने कभी प्रोडक्शन नहीं किया, आप उसको कैसे बताएंगे कि what is the price of the product. तो सबसे पहले हम क्या बनाएंगे friends, this is your cost sheet. This is your cost sheet. What is cost sheet? It is a statement which is showing total cost of production as well as unit cost of production. What is cost sheet? Cost sheet, it is a total cost of production as well as unit cost of production. सबसे पहले अपना आएगा, this is direct cost, it means direct material, direct labor, direct expense. Production manager बोलता है एक यूनिट को बनाने में 10 kg material लगेगा। रेट मैनेजर बोलता है 10 रुपीज़ के हिसाब से परचेज कर सकते हैं, इसका मतलब पर यूनिट आपका कॉस्ट आ जाएगा ₹100। प्रोडक्शन मैनेजर बोलता है एक यूनिट को बनाने में 10 आवर्स लगेंगे। रेट मैनेजर बोलता है 10 रुपीज़ पर आवर, आपका टोटल कॉस्ट क्या आएगा 100 एंड आपका प्राइम कॉस्ट एंड आपका प्राइम कॉस्ट आएगा ₹200। Then this is your indirect cost, factory overhead, and factory overhead if it is in the nature of fixed. अगर ये फिक्स्ड नेचर का है तो आप क्या करेंगे, आपका नेचर कौन सा है फ्रेंड्स, आपका नेचर है फिक्स्ड। इससे आपको मिलेगा फैक्ट्री कॉस्ट एड प्रॉफिट, आपको क्या आएगा सेलिंग प्राइस। सही है सुनो फ्रेंड्स, आपको क्या आएगा सेलिंग प्राइस। सही है सुनो। 1/4/22, बहुत ध्यान से सुनिए, कंसेप्ट को समझने की बहुत ज़रूरत है। आप आराम से एक एक पॉइंट को ध्यान से सुनिए, समझिए, then you take the decision. Customer आपके पास कभी आया, कस्टमर आया 1/4/22 को, आपका पीरियड क्या है 1/4/22 to 31 March 23। Cost sheet आपको बनाना है क्योंकि 1000 यूनिट का ऑर्डर है, पर यूनिट कॉस्ट अपन निकाल रहे हैं। First is direct cost, second is indirect cost. Direct cost direct material, direct labour, direct expense. Direct material में प्रोडक्शन में होता है 10 kg at the rate of 10 100 rupees, 10 hours at the rate of 10 100, आपका प्राइम कॉस्ट क्या हो जाएगा 200। Factory overhead if it is in the nature of fix, आपका fix cost and selling price हो जाएगा जो भी आपको दे रहा है। अब प्रॉब्लम क्या होता है कि ठीक है मटेरियल लेबर के बारे में मालूम है, what about the overhead and overhead if it is in the nature of fixed. ये आपको बहुत ध्यान से समझना है। अगर इसका नेचर फिक्स्ड है तो आपको कैसे पता चलेगा, क्योंकि your period is 1/4/2022 to 31 March 2023, क्योंकि आपको ओवरहेड कितना फिक्स्ड ओवरहेड लगा, फिक्स्ड ओवरहेड मींस आपका फैक्ट्री का रेंट, आपकी फैक्ट्री का इंश्योरेंस, सुपरवाइजर सैलरी, डेप्रिसिएशन, ये सब क्या नेचर है, फिक्स्ड है। वो कब पता चलेंगे आपको 31 मार्च 23 में। वो आपको कब पता चलेंगे बोलो, 2023 में आपको पता चलेंगे कि मेरे ओवरहेड कितने हुए, उसके सामने आपका प्रोडक्शन कितना हुआ, आपका प्रोडक्शन कितना हुआ वो भी आपको कब पता चलेगा 23 में। लेकिन आपको कॉस्ट कभी बताना है 22 में। प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है वो समझिए। आप कस्टमर को ये नहीं बोल सकते भाई अप टू प्राइम कॉस्ट तक मुझे मालूम है, I know up to prime cost तक, लेकिन I don't know about the factory overhead and जिसका नेचर है अपने पास फिक्स, वो मेरे को कब पता चलेगा 23 में, मैं तभी आपको प्राइस बताऊंगा। कस्टमर बोलेगा नहीं। All the topics up to CA final, आपको एक ही चीज ध्यान रखना है, all the topics up to CA final, even your actual production takes place, even your actual production takes place after the approval of customer, even your actual production takes place after the approval of customer, but you have to give the cost before the actual production. आपका प्रोडक्शन बाद में होगा, लेकिन आपको कॉस्ट कब बताना है, आपको कॉस्ट पहले बताना है करके। तो इस केस में हम लोग क्या करेंगे, बराबर, तो इस केस में हम लोग निकालते हैं फ्रेंड्स रिकवरी रेट।
What is recovery rate? Your recovery rate आपका रहेगा budgeted expense divided by budgeted volume. बहुत ध्यान से सुनिए, ये पूरी जान है कॉस्टिंग का, मतलब एकदम जो बोलते हैं ना मक्खन है ये करके ना, आपको बहुत ध्यान से। What is recovery rate? Recovery rate equal to your budgeted expense divided by budgeted volume. Expense आपको कौन बताएगा? Is a expense manager. ये आपको कौन बताएगा? Production manager. बहुत ध्यान से सुनिए, अपने को क्या चाहिए? अपन को चाहिए recovery rate. What is recovery rate? Budgeted expense divided by budgeted volume. हमारा प्रॉब्लम क्या है? हमारा प्रॉब्लम ये है कि हमको पता चलेगा कि कितना एक्सपेंस हुआ 2023 में, कितनी यूनिट्स बनी, कब पता चलेगा? 2023 में। कॉस्ट हमको कभी देना है? एज ऑन टुडे, ठीक है, यस और नो फ्रेंड्स। ओके, तो कैसे निकालेंगे फ्रेंड्स? सबसे पहले आप बनाइए, this is your budget. Budget आपका कौन सा पीरियड क्या है? 1/4/22 to 31 March 23। आप एक्सपेंस मैनेजर को अपने को पूछिए, भाई अगर मेरा पीरियड 1/4/22 to 31 March 23 है, can you estimate the expenses? कौन कौन से एक्सपेंस मुझे लगने वाले हैं जिनका नेचर फिक्स्ड है? वो बोलता है सर रेंट है, इंश्योरेंस है, टैक्सेस है, डेप्रिसिएशन है, सब मिला के आपका होगा सपोज 5 लाख। कितना होगा? रुपीज 5 लाख। अब आप प्रोडक्शन मैनेजर से बात करिए, प्रोडक्शन मैनेजर से आप बात करिए कि भाई अगर मेरा पीरियड 1/4/22 to 31 March 23 है, 1/4/22 to 31 March 23 है, तो पूरे साल में मेरा नॉर्मल प्रोडक्शन कितना हो सकता है? पूरे साल में मेरा नॉर्मल प्रोडक्शन कितना हो सकता है? नॉर्मल प्रोडक्शन आपका हो सकता है से 50,000 यूनिट्स। पूरे साल में मैं कितना बना सकता हूँ? Is a 50,000 units. इसका मतलब आपका budgeted expense recovery rate means क्या है? Your budgeted expense 5 lakhs, your budgeted units 50,000, आपका रिकवरी रेट क्या होगा? 10। What is recovery rate? Recovery rate equal to your budgeted expense divided by budgeted volume. Your budgeted expense divided by budgeted volume. आपका रिकवरी रेट क्या आ जाएगा? ₹10। Why this recovery rate is required? जब तक रिकवरी रेट नहीं है, how will I complete my cost sheet? मैं अपनी कॉस्ट शीट कंप्लीट नहीं कर सकता। तो इसके लिए अपन क्या करेंगे? Add 10 210, charge 90 profit and selling price is 300। सही है सुनो फ्रेंड्स।
Budgeted expense divided by budgeted production equal to आपका क्या आएगा, रिकवरी रेट। Why this, ये आपको कौन बताएगा, is a expense manager. ये आपको कौन बताएगा, is a production manager. क्यों चाहिए रिकवरी रेट? कि जब तक हमारे पास रिकवरी रेट नहीं है, मैं मेरा कॉस्ट शीट कैसे कंप्लीट करूंगा, और if I can't complete my cost sheet how will I say what is the price of the product. ये क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? So what is recovery rate? Recovery rate equal to your budgeted expense divided by budgeted volume. आपको बजटेड एक्सपेंस कौन बताएगा? बजटेड एक्सपेंस आपको बताएगा एक्सपेंस मैनेजर। आपको बजटेड वॉल्यूम कौन बताएगा? Is a production manager. बात खत्म हो गई, आपका 10 हो गया। अब आ जाइए आप आगे। होता क्या है एक्चुअल में, आप जरा चीज़ों को समझिए कि एक्चुअल में हमारा क्या होता है कि जब हमको पता चला कि 31 March, this is your actual situation, actual में हमको पता चला एक्चुअल एक्सपेंस is 5,90,000। मेरा एक्चुअल एक्सपेंस कितना है 5,90,000, और मेरे एक्चुअल यूनिट्स बन के तैयार हुए सपोज से 40,000। ये कभी का पोजीशन है 31/3/2023, ये कभी का पोजीशन है बजट 1/4/22। अब मेरा ये साल ख़त्म हो गया। ख़त्म होने के बाद मुझे पता चला, मैंने तो सोचा था 5 लाख खर्चा होगा, हुआ कितना 5,90,000। मैंने क्या सोचा था 5 लाख खर्चा होगा, होगा कितना 5,90,000। मैंने क्या सोचा था 50,000 यूनिट्स बनेंगे, बने कितने 40,000। मैंने क्या सोचा था 50,000 यूनिट्स बनेंगे, बने कितने 40,000। सबसे पहले मैं बनाऊंगा एक अकाउंट, उसको बोलते हैं फिक्स्ड ओवरहेड अकाउंट। अब मेरे को ये देखना है मैंने क्या सोचा था कितना एक्सपेंस होगा 5 लाख, कितनी यूनिट्स बनेंगे 50,000, रिकवरी रेट रखा 10। लेकिन जब 31 मार्च 23 में मैं गया, जब मार्च 31 23 में मैं गया, एक्चुअल यूनिट्स बन के तैयार हुए 40,000 और एक्चुअल एक्सपेंस बन के तैयार हुए 590। मेरे को ये पूछना है कि नेक्स्ट ईयर क्या रहेगा, 590 is correct और 5 lakh is correct, next year 50,000 is correct और 40,000 is correct. It means to bank मेरा कितना है 5,90,000 बाई रिकवरी। कितनी यूनिट्स बने 40,000 into 10 and this comes to 4 lakhs। मेरी पॉकेट से कितना गया 590, मेरी पॉकेट पे कितना है 4 lakh. It means by under recovery and this comes to 1,90,000।
आप सोचिए कि सपोज अगर मेरा क्लासरूम है, मेरे क्लासरूम में मैंने सोचे 50 बच्चे आएंगे, बराबर, और मेरा रेंट रहेगा 50,000। इसका मतलब what is the recovery rate per student. आप जरा सोचिए, मैंने सोचा ये मेरा क्लासरूम है, ये classroom and classroom of DKCR, आपको पता है ना Dani Ki Costing को हम लोगों ने रजिस्टर्ड करा लिया, राइट। मैंने सोचा कि रिकवरी रेट it means मेरा रेंट लगने वाला है से 50,000 और मैंने सोचे कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आएंगे से 50, तो एक जन कितना रेंट देगा मुझे 1000। अभी एक्चुअल में सपोज 40 स्टूडेंट आते तो 40 इंटू 1000 मुझे वापस कितना रिकवर होगा, एब्जॉर्ब्ड होगा, एलोकेटेड होगा, ओनली 40,000। मैंने पे कितना किया 50, मेरी पॉकेट में कितना आया 40, मुझे लॉस कितने का हो गया 10,000। इसी को बोलते हैं under recovery, under absorbed, under allocated, under charge. It means मैंने क्या सोचा था कितना खर्चा होगा 5,90,000, रिकवर कितना हुआ 40,000 इंटू 10 4 लाख, रिकवर कितना हुआ 40,000 इंटू 10 4 लाख, अंडर रिकवरी कितना हो गया रुपीज 1,90,000। मुझे ये देखना है कि नेक्स्ट ईयर के लिए 5 लाख is correct और 5,90,000 is correct. तो इसको और अपन डिटेल में करेंगे at the time of standard costing. इसी को हम बोलते हैं एनालिसिस ऑफ वेरिएंस। ओके, थोड़ा सा ध्यान से सुनो क्या हुआ अपना, जरा ध्यान दो। It means मेरा ये हो गया फिक्स्ड ओवरहेड, मेरी पॉकेट में कितना आया 4 लैक्स, मेरी पॉकेट से कितना गया 5,90,000, कितने का लॉस हो गया 1,90,000। एक एक्सपेंस मैनेजर, दूसरा प्रोडक्शन मैनेजर। एक्सपेंस मैनेजर ने क्या बोला था कितना खर्चा होगा 5 लाख, उसने खर्चा कितना कर दिया 5,90,000, कितने का लॉस हो गया 90,000। प्रोडक्शन मैनेजर, एक्सपेंस मैनेजर ने बोला था 5 लाख खर्चा होगा, हुआ कितना 5,90,000, लॉस कितना हो गया 90,000। प्रोडक्शन मैनेजर ने क्या बोला था कितनी यूनिट्स बनेंगी 50, बनी कितनी is a 40, what is my recovery rate 10, मुझे लॉस कितने का हो जाएगा is a 1 lakh. सही है सुना।
अब हमको इसको पूछना है कि भाई ये 90 का लॉस हुआ, ठीक है, नो प्रॉब्लम, लेकिन नेक्स्ट ईयर 5 लाख रहने वाला है कि 5,90,000 रहने वाला है। वेदर this loss, ये जो लॉस हुआ है, ये जो 90,000 का लॉस हुआ है, this loss is a controllable loss और अनकंट्रोलेबल। बोलेगा नहीं sir, there is one factory के साथ there is one godown is also there, वो गोडाउन का मैं रेंट लेना भूल गया, या साहब मैंने जो आपको एक्सपेंस बताया था वो बिफोर जीएसटी बताया था, ये 5 लाख के ऊपर अपने को जीएसटी और भरना पड़ता है, कितना जीएसटी भरना पड़ता है इसे 18%, 90,000, वो भूल गया मैं लेने को। इसका मतलब this is a uncontrollable loss. Next time आपको लेना पड़ेगा 5,90,000। नेक्स्ट टाइम आपको क्या लेना पड़ेगा, 5,90,000। वो बोलता है नहीं सर, इस टाइम क्या हुआ, गुजरात में इलेक्शन थे एंड इलेक्शन की वजह से हमें 90,000 रुपीज़ क्या देना पड़ा, डोनेशन देना पड़ा। 90,000 मुझे क्या देना पड़ा, डोनेशन देना पड़ा, और मैंने रॉन्गली वो कहाँ पे डेबिट कर दिया, फैक्ट्री ओवरहेड के अंदर। इसका मतलब this loss is a controllable loss. ये आपका लॉस क्या हो गया, ये आपका कौन सा लॉस हो गया, this is your controllable loss. इसका मतलब नेक्स्ट ईयर आपको क्या लेना है, 5 लाख रुपीज़। एवरी ईयर थोड़ी इलेक्शन होगा, तो नेक्स्ट ईयर आपको क्या लेना है, 5 लाख, not 5,90,000। Are you following और not friends? Okay, तो ये आपको देखना है। ओके, इसको तो और अपन डिटेल में करेंगे at the time of standard costing, बहुत डिटेल में अपन जाएंगे इसको करने के लिए, लेकिन थोड़ा थोड़ा बेसिक कंसेप्ट के हिसाब से आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आप मुझे बताइए। अब इसी चीज़ को मैं कभी भी आपको बोलूँगा, कभी भी मैं क्वेश्चन में अगर आपको बोलूँगा your recovery rate, then अगर मैं आपको बोलूँगा चार्जिंग रेट, या मैं आपको बोलूँगा एब्जॉर्प्शन रेट, आपको कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ मैंने आपको प्रिंटेड नोट में दे रखा है। Then this is your budgeted rate, this is your estimated rate, this is your allocation rate, application rate and predetermined rate. ये सबका मीनिंग एक ही रहेगा, बराबर। कभी भी मैं आपको बोलूँगा से recovery rate, charging rate, absorption rate, budgeted rate, estimated rate, allocation rate, application rate, आपका सबका मीनिंग क्या रहेगा, सेम। ये क्या रहेगा, is a budgeted expense, budgeted expense divided by budgeted volume.
एक्सपेंस आपको कौन बताएगा? Is a expense manager. और ये आपको कौन बताएगा? Is a production manager. क्या रहेगा फ्रेंड्स? बजटेड एक्सपेंस आपको एक एस्टिमेट करना पड़ेगा डिवाइडेड बाय बजटेड वॉल्यूम। ये आपको एक्सपेंस मैनेजर बताएगा, ये आपको प्रोडक्शन मैनेजर बताएगा। ओके, वॉल्यूम, वॉल्यूम को हम दो में डिवाइड करेंगे फ्रेंड्स। वॉल्यूम, ये जो आपका वॉल्यूम है इसको हम दो में डिवाइड करेंगे फ्रेंड्स। एक को हम बोलेंगे ट्रेडिशनल मेथड, एक को हम बोलेंगे ट्रेडिशनल मेथड और दूसरा हमारा रहेगा मॉडर्न मेथड। और इसी को एक सेपरेट टॉपिक करके आपके सिलेबस में is a ABC, activity based costing, ABC costing. Okay, traditional आपको ओवरहेड करके टॉपिक है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ ट्रेडिशनल, इसका मतलब वॉल्यूम आपका रहेगा या तो on the basis of units, hours, days, weeks, months, year, any other method. क्या रहेगा? या तो units, hours, days, weeks, months, year और एनी अदर मेथड। ये हम किस में चल रहे हैं? ट्रेडिशनल में। आपको सेपरेटली करा दूंगा अपना एबीसी। यूनिट्स, इसका मतलब recovery rate equal to budgeted expense divided by budgeted units. आप पूरे साल में कितना खर्च करने वाले हो और अगर आप उसको बजटेड यूनिट से, एस्टिमेटेड यूनिट से अगर आप डिवाइड कर दोगे तो आपका रिकवरी रेट क्या आएगा? On the basis of units. या फिर hours, it means recovery rate equal to budgeted expense divided by budgeted hours. Budgeted expense divided by budgeted hours. Hours में आपके लेबर आवर्स हो सकते हैं या आपके मशीन आवर्स हो सकते हैं। सेकेंड आपका क्या रहेगा? मशीन आवर्स रहेंगे या लेबर आवर्स। सब कुछ आपको दे रखा है प्रिंटेड फॉर्म में। पहला recovery rate budgeted expense divided by budgeted units, recovery rate equal to budgeted expense divided by budgeted hours, labour hours से डिवाइड करेंगे या मशीन आवर्स से। पूरे साल में हमारे कितने एक्सपेंस होंगे, पूरे साल में हमारे कितने यूनिट्स रहेंगे, तो पर यूनिट का रिकवरी रेट आ जाएगा। पूरे साल में मेरे कितने एक्सपेंस होंगे, कितने घंटे में काम करने वालों लेबर, तो लेबर आवर से हो जाएगा या फिर मशीन our से। थर्ड आपका आएगा recovery rate equal to budgeted expense divided by budgeted days, weeks, months and year. Budgeted expense, recovery rate equal to budgeted expense divided by budgeted days, weeks, months और year. मतलब अगर आप 52,000 रुपीज़ दे रहे हो, 52 वीक्स आपको काम करने को मिल रहा है, तो पर वीक का आपका रिकवरी रेट क्या हो जाएगा, 1,000। और 1 लाख रुपीज़ आप दे रहे हो, 10 ईयर्स के लिए आपको मिलेगा, तो पर ईयर का आपका रिकवरी रेट क्या हो जाएगा, 10,000। उसके अलावा आपने बहुत पॉपुलरली सुना होगा रिकवरी रेट, ये आता है in form of percentage. Recovery rate equal to your budgeted expense divided by budgeted wages. Budgeted expense divided by budgeted wages, budgeted expense divided by budgeted wages. कभी कभी आपने सोचा होगा, सुना होगा फैक्ट्री ओवरहेड 50% ऑफ वेजेस, इसका मतलब आपका 500 अगर ओवरहेड है, 1000 आपका वेजेज है, इंटू 100 करेंगे तो आपका रिकवरी रेट निकल के आएगा, रिकवरी रेट निकल के आएगा is a 50%। आपका रिकवरी रेट निकल के आएगा is a, आपका रिकवरी रेट निकल के आएगा, रिकवरी रेट निकल के आएगा आपका 50%। आपका क्या रिकवरी रेट निकल के आएगा is a 50%। तो ये चार तरह के आपके ट्रेडिशनली रहेंगे recovery rate, budgeted expense, okay, divided by, ये आपको चारों बहुत काम आएंगे, हर क्वेश्चन में काम आएंगे, आप जरा ध्यान रखना, मैं आपको और डिटेल में करा दूंगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपका आता है is a modern method. Modern method means activity based costing. Activity based costing बहुत फनी एग्जाम्पल मैं हमेशा आपके सामने लेता हूँ। Suppose 4 friends are going for dinner, 1 2 3 and 4। 4 friends are going for dinner और 4000 का बिल आता है होटल का। 4 friends are going for dinner, हर जन हमें कितना कंट्रीब्यूट करेगा, 1000। ये आपका क्या हो गया, ये आपका हो गया इंडियन सिस्टम। ये आपका कौन सा सिस्टम हो गया, let's say Indian system कि 4000 मेरा टोटल है, 4 जन मुझे आने वाले हैं, एक जन मुझे क्या पे करेगा 1000 रुपीज़, क्योंकि 4000 होटल का बिल था, 4 फ्रेंड से डिनर करके आए। लेकिन प्रॉब्लम कब आती है, ये आपका क्या हो गया, this is, इसको बोलते हैं ट्रेडिशनल मेथड। आपको ट्रेडिशनल मेथड, इसको हम क्या बोलेंगे, ट्रेडिशनल मेथड। लेकिन अगर 4000 आपका बिल है, उसमें से 2000 आपका लिक्कर का बिल है, दारू का बिल है, लिक्कर का बिल है 2000 एंड 2000 रुपीज़ आपका किसका बिल है, आपका 2000 रुपीज़ आपका बिल है फूड का।
फूड खाया 4 लोगों ने, दारू खा ली 2 लोगों ने पिया, लिकर मीन्स दारू 2 लोगों ने पिया और फूड 4 लोगों ने खाया। Is the allocation of 1000 is correct? क्या ये 1000 रुपीज वाला जो एलोकेशन है, क्या ये 1000 रुपीज वाला एलोकेशन है वो क्या बराबर है? Answer is no. भाई जिसने दारू पी है वो 1000 रुपये देगा, जिसने खाना खाया है वो 500 देगा, जिसने दोनों किया है वो 1500 देगा। तो this is what is a modern method for recovery of overheads. तो हम लोग बहुत डिटेल में करेंगे because there is a separate topic है अपना एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग। आपको कुछ भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, एक एक कंसेप्ट को आप जरा ध्यान से समझिए कि अगर मैं 1000 करूंगा तो कोई भी आएगा नहीं। नेक्स्ट टाइम से बोलेगा नहीं भाई मैं नहीं आऊँगा, मेरी मासी ने क्या पार्टी है, हूँ नहीं आवाना करके, तो वो नहीं आएगा करके। ओके, तो ये अपन डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका आता है जो सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उसके साथ आपका बेसिक कंसेप्ट खत्म हो जाएगा। ये साइमल्टेनियस ये अपना आएगा, is a semi variable overheads, semi variable overheads. क्या डेफिनेशन मैंने आपको बताया, देखिए जरा, आपको कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, डेफिनेशन पे आ जाइए। Semi variable, it is a total of variable plus fixed overhead. ये आपका क्या रहेगा, it is a total of variable plus fixed, it is a total of variable plus fixed. और कभी भी आपको कोई बोलता है semi variable, semi variable means total of variable plus fixed. Simple सा एग्जांपल है, आप इलेक्ट्रिसिटी बिल ले लीजिए, आपके घर का आप इलेक्ट्रिसिटी बिल जाके देखना और आप मुझे बताना आपको समझा के नहीं concept. Rent, whether you use any electric और नॉट, आपको 150 रुपीज़ पर मंथ रेंट भरना ही भरना है। उसके बाद सपोज आपने यूनिट्स कंज्यूम की 200 और पर यूनिट का रेट है 1.5, this is 300, और आपका टोटल वैल्यू आएगा is a 450। 450 आपका क्या आएगा, टोटल बिल अमाउंट। आपका टोटल बिल अमाउंट क्या आएगा, is a 450 rupees, बराबर 450 रुपीज़ आपका टोटल आएगा। सही है सुनो फ्रेंड्स, ये 450 को हम क्या बोलेंगे, this is not variable, this is not fix, this is what is a semi variable, क्योंकि इसके अंदर ये वाला पोर्शन फिक्स्ड है और ये वाला पोर्शन आपका वेरिएबल है। इसके लिए हम इसको क्या बोलेंगे, is a semi variable. Okay, तो इनका फिर आता है, कभी कभी थ्योरी में भी ये आ जाता है, what are the methods for allocation of semi variable overheads. Okay, तो आपको ये यहाँ पे लिखना है, Methods for allocation of semi variable overheads, methods for allocation of semi variable overheads. अगर मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, मैं आपको 0.5 पे एक एग्जांपल भी आपको दे रखा है। सपोज this is given, समझिए एक एक चीज को, ये आपके पास है यूनिट्स और ये आपका है ओवर है। यूनिट्स आपकी हैं सपोज 1000, ओवरहेड है आपका 2000, यूनिट्स हैं 2000, ओवरहेड है आपका 3000, यूनिट्स है 3000, ओवरहेड आपका 4000, यूनिट्स है 49 एंड ओवरहेड है आपका 50,000। सही है, सो नो फ्रेंड्स। अब अगर आपको एग्जाम में पूछता है कि इसका कौन सा नेचर है, ये जो ओवरहेड आपको दिया गया है इसका कौन सा नेचर है, बराबर, आप कैसे करेंगे? देखो मैंने आपको क्या बताया था, पहला आप ले लीजिए वेरिएबल ओवरहेड। वेरिएबल ओवरहेड रहेगा, मैंने आपको क्या बताया, इंक्रीजेज और decreases in the same proportion. अगर पर यूनिट अगर अपन यहाँ पे निकालते हैं पर यूनिट, तो देखो यहाँ पे क्या आएगा 2 रुपीज़, 2000 डिवाइडेड बाई 1000 2, यहाँ पे 3000 डिवाइडेड बाई 2000 is 1.5। इसका मतलब ये वेरिएबल नहीं। अगर ये सब जगह 2 रुपीज़ पर यूनिट होता, 2000 डिवाइडेड बाई 1000 is 2, 3000 divided by 2000 1.5, इसका मतलब it is not a variable, it is not a variable. तो फिर हम देखें कि फिक्स्ड है क्या, तो फिक्स्ड है तो हर जगह पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, सब जगह क्या होना चाहिए था, it should be same. अगर आपका फिक्स्ड है, फिक्स्ड है तो हर जगह क्या होना चाहिए, सेम है। सेम है क्या, नहीं है। यहाँ पे 2000 है, यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 4 है, यहाँ पे 50,000। इसका मतलब ना तो ये वेरिएबल है और ना ही ये फिक्स्ड है। इसका मतलब it has to semi variable, it has to semi. ये आपका कौन से नेचर का एक्सपेंस हो गया, ये आपका एक्सपेंस हो गया सेमी वेरिएबल। तो सेमी वेरिएबल में कैसे पता चलेगा कि इसके अंदर कितना तो फिक्स्ड है, कितना फिक्स्ड है और कितना वेरिएबल है, कितना वेरिएबल है और कितना फिक्स्ड है, कितना वेरिएबल है, कितना फिक्स्ड है, कितना वेरिएबल है, कितना फिक्स्ड है, कितना वेरिएबल है और कितना फिक्स्ड है। सही है सोना फ्रेंड्स। तो इसके लिए अपने पास आते हैं मेथड्स। ये अपने पास क्या आता है, मेथड। सबसे पहले आपको दे रखा है नोट्स में, आप देखिए साइमल्टेनियस इक्वेशन मेथड। अपना क्या रहेगा, सबसे पहला अपना रहेगा साइमल्टेनियस इक्वेशन मेथड, जहां पे आपका क्या रहेगा, variable cost per unit equal to x and fixed cost equal to y. Variable cost per unit equal to x and fixed cost equal to y. It means 1000 x plus y equal to 2000 and 2000 x plus y equal to 3000. 1000 x plus y equal to 2000 and 2000 x plus y equal to 3000. बराबर। X क्या है आपका वेरिएबल, तो इंक्रीज और डिक्रीज अकॉर्डिंग टू यूनिट्स होगा। 1000 यूनिट्स है एंड 2000 तो मल्टीप्लाई बाई x करेंगे, y आपका जो रहेगा that is a constant. It means 1000 x, y and y get cancel, equal to minus 1000 and x equal to 1। इसका मतलब आपका वेरिएबल आपका आ गया is a 1। Then 1000 into 1 plus y equal to 2000 and y equal to 1000। इसका मतलब इसके अंदर आपका वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट रहेगा 1 और आपका y equal to fix cost, fix cost आपका रहेगा 1000। You can verify the answer. कैसे करेंगे, देखो वेरिएबल 1000 इंटू 1 1000 और बैलेंसिंग फिगर आपका जो आएगा that is a fixed 1000। 2000 में 2000 इंटू 1 2000 और टोटल 3000 है तो 1000 आपका क्या हो जाएगा फिक्स्ड। 3000, 3000 में 3000 वेरिएबल, 3000 इंटू 1 एंड 1000 आपका क्या बचेगा फिक्स्ड। This is 49,000 variable और 1000 आपका जो बचेगा वो फिक्स्ड है। सही है सुनो फ्रेंड्स, परफेक्टली क्लियर होना। तो ये आपका हो गया मेथड 1, मतलब आपका वेरिएबल कॉस्ट आ रहा है 2000 आपका टोटल कॉस्ट है, उसमें 1000 1 रुपी पर यूनिट आपका वेरिएबल है, तो 1000 टू 1 करेंगे। बैलेंसिंग फिगर आपका, क्योंकि टोटल कॉस्ट 2000 है, 2000 में 1000 आपकी वेरिएबल कॉस्ट है, इंटू 1 आपने किया 1000, बैलेंसिंग फिगर आपका क्या आ जाएगा is a fixed and this comes to 1000।
सही है सुनो फ्रेंड्स, ये आपका हो गया मेथड 1। अब मैं आपको लेके चलता हूँ, this is your method 2। इसको बोलेंगे method 2 is a volume related. It means change in cost, change in cost divided by change in production. Change in cost divided by change in production. आपका क्या रहेगा? Change in cost, it means variable cost per unit. ये आपका वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट कैसे निकालेंगे friends? Is a change in cost divided by change in production. Change in cost दो वॉल्यूम लेवल का 3000 एंड 2000, कितना चेंज हो गया? 1000 divided by change in production 2000 units minus 1000 is 1000, और आपका पर यूनिट कॉस्ट क्या आएगा? Is ₹1। इसका मतलब आपका वेरिएबल कॉस्ट क्या आ गया? 1। अब आप वेरीफाई कर लीजिए, टोटल कॉस्ट 2000 है, उसमें आपका वेरिएबल है एंड फिक्स्ड। वेरिएबल हो गया आपका 1000 इंटू 1 1000 और बैलेंसिंग फिगर आपका हो जाएगा 1000। सही है सोना फ्रेंड्स, तो मैंने आपको वेरीफाई करके बताया था, हर जगह आपका 1000 into 1 balancing figure, 2000 into 1 2000 variable, 1000 आपका फिक्स्ड हो जाएगा। सही है सोना फ्रेंड्स। तो कभी कभी थ्योरी में भी आपका आ जाता है ये कि what are the methods for allocation of semi variable overhead, what are the methods for allocation of semi variable overhead, what are the methods for allocation of semi variable overhead, आप वो बता दीजिए, आपका काम हो जाएगा। सही है सोना फ्रेंड्स, परफेक्टली क्लियर हो नोट आपको आ रहा है आइडिया। तीसरा आपका आएगा फ्रेंड्स, इसको बोलते हैं थर्ड आपका आएगा। सब कुछ आपको प्रिंटेड फॉर्म में दे रखा है तो आपको कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। This is your high point versus low point, high point versus low point. This is your variable cost per unit equal to cost of high point minus cost of low point divided by High point minus low point, cost of high point minus cost of low point, cost of high point, cost of high point आपका क्या है 50,000, cost of low point 2,000, high point आपका 49,000, लो पॉइंट आपका 1,000। कॉस्ट ऑफ हाई पॉइंट, सबसे बड़ा हाई पॉइंट आपका क्या था गिवन एग्जाम्पल में, सबसे ज़्यादा हाई पॉइंट आपका क्या था बताइए, 49,000 यूनिट्स। उसका ओवरहेड कॉस्ट क्या था is 50,000 rupees. सबसे लो पॉइंट का ओवरहेड कॉस्ट है 2,000 यूनिट्स है 1,000। Cost of high point minus cost of low point, it means 48 divided by 48 and this comes to 1। आपका वेरिएबल कॉस्ट क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है friends? This is your high point and versus low point, high point versus low point, cost of high point minus cost of low point, high point and low point. 48,000, 48,000, this is 1, overhead 49,000, overhead 1,000 per unit. अब आप आ जाइए, this is your high point cost. High point cost आपका क्या आ रहा है, cost of high point is 50,000। इसके अंदर आपके दो हैं यूनिट्स, 49,000, 1 रुपी पर यूनिट 49, और आपका फिक्स कॉस्ट क्या आ जाएगा, फिक्स कॉस्ट is 1,000। वही अपन ने चेक किया था। और कभी कभी ये भी आ जाएगा methods for allocation of semi variable cost करके ना। तो ये इसके साथ फ्रेंड्स मैं आपका कंप्लीट करता हूँ, इसके साथ मैं आपका कंप्लीट करता हूँ बेसिक कंसेप्ट्स। ये मैंने आपको बेस बताया, right. What is cost sheet? It is a statement which is showing total cost of production as well as unit cost of production. Total cost of production as well as unit cost of production. Total cost you divide in two, one is a direct cost and one is a indirect cost. Direct cost means which is directly related to production. What do you mean by direct cost? Direct cost means which is directly related to production. What do you mean by indirect cost? Indirect cost means related to production but not directly. Indirect cost means related to production but not directly. सही है सुनो फ्रेंड्स, आपको क्लियर हो क्यों कॉस्ट शीट चाहिए कि जब तक अगर मैं कॉस्ट शीट में नहीं बताऊंगा, because मेरा एक्चुअल प्रोडक्शन बाद में होता है लेकिन मुझे कॉस्ट पहले बताना पड़ता है। मेरा एक्चुअल प्रोडक्शन बाद में होता है, कॉस्ट मुझे पहले। आप मेरी क्लास में एडमिशन लेंगे, मैं आपको क्या बोलूँगा, नहीं ले लो ले लो पढ़ लो, बाद में देख लेंगे अपन क्या कॉस्ट आ रहा है। आप लेंगे क्या एडमिशन? नहीं लेंगे। आप बोलेंगे sir what is the price, तो मैं कैसे निकालूंगा? आप पहले ये समझिए, 3 पार्ट्स में डिवाइड करना है। फर्स्ट प्रिपरेशन, सेकंड रिवीजन, मैं आपको बताऊंगा क्रैश कोर्स क्या होते हैं, लास्ट मिनट रिवीजन क्या होता है। Are you getting?
तो ये अगर इस तरह से अगर आप करेंगे तो आपको प्रॉपर आपका काम हो जाएगा। Okay, so that is the end of your basic concepts, right. अगर आप देखेंगे बेसिक कंसेप्ट के अंदर पहला आपका है डायरेक्ट मटेरियल, तो आपका टॉपिक नंबर 1 है मटेरियल, दूसरा डायरेक्ट लेबर है, आपका टॉपिक नंबर 2 है लेबर, तीसरा एक्सपेंस, मतलब सब इस तरह से ही चलते रहेंगे। Okay, so that was a part of your, मैंने आपको क्या बताया था कि your factory in Jamnagar Gujarat, आप सोच के देखिए, your sales office in Mumbai, आपके पास एक कस्टमर आता है, आपसे पूछता है कि I wanted to purchase 1000 units of product S1, आप उसको कैसे बताएंगे, आप उसको कैसे बताएंगे कि what is the price of the product. अगर आपने प्राइस ज़्यादा बताया कस्टमर खरीदेगा नहीं, अगर आपने प्राइस कम बताया आपको लॉस हो जाएगा। एग्जैक्टली आप कैसे बताएंगे? फिर जब आपने एस्टिमेट किया है, कोई भी चीज़ अपन एक्चुअल करते हैं, दोनों के बीच में डिफरेंस आता है, दोनों के बीच में डिफरेंस आता है, उसके लिए अपन एक सेपरेट टॉपिक है आपके लिए, is a standard costing analysis of variance वाला। Okay, thank you very much. इतना आप करिए, फिर अपन एक टॉपिक से स्टार्ट करते हैं। ओके।